लेसन थ्री इन वैलिवल ट्रेजर इसका मतलब होता है अमूल या अनूल खजाना आपके इंग्लिश रीडर बुक स्पेशल सिरीज क्लास फॉर्थ लेसन नमबर त्री है इन वैलिवल ट्रेजर इस लेसन को हम दो पार्ट में कम्प्लीट करेंगे तो ये फस्ट पार्ट है व इसमें हम लेसन को समझेंगे और उसके वर्ड मीनिंग्स करेंगे और नेक्स वीडियो मींज पार्ट नमबर तू में हम इसकी सभी एकसाइजे सारा ग्रामर वाना पॉर्षन कम्प्लीट करेंगे स्टार्ट करते हैं अब हम लेसन को अब अपनी बुक में फिंगर रख सकते हैं और यहां से हम रीडिंग कर रहे हैं स्टार्ट वन्स तेयर लिव्ड अ बॉई नेम्द भगवान दास इन द विलेग चीचा चीचा गाउं में एक भगवान दास नाम का लड़का रहता था वन्स का मतलब है एक बार एक बार भगवान दास नाम का लड़का चीचा गाउं में रहता था वह बहुत ही आलसी लड़का था लेजी मीन आलसी इस फादर वाज अ पेमस आर्टीशन उसके पापा बहुत ही पेमस आर्टीशन थे और ये आर्टीशन का मतलब होता है शिलकार, मूर्थिकार या किसी ली कलार जैसे कोई आर्ट या ऍधिर क्राफ्ट की चीज़े बनाने में बहुत ही प्रफिशन मतलब दक्ष Ghon और प्रसिद्धी फेमस का मतलब होता है जिनको बहुत से लोग जानते हों, ठीक है, known by many, जिनको बहुत सारे लोग जानते हो, वो famous होते हैं, तो वो एक famous artisan थे, he was an expert doll maker, वो करते क्या थे, वो एक expert doll maker थे, मतलब वो गुडिया बनाते थे, पर भगवान दास ने कभी इस कला को नहीं सीख पाया, once his father fell seriously ill and he had no hope of life, एक बार उसके पिता बहुत ज्यादा बीमार पड़ गए, और कोई उम्मीद नहीं थी कि अब उनका जीवन बचे, he called भगवान दास and said, उन्होंने भगवान दास को बुलाया और बोला, son, बेटे, I have some treasure for you, but you will have to search it, मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ खजाना है, पर तुम्हें उसे ढूंदना पड़ेगा, इतना ही कहकर इन शब्दों के साथ उन्होंने अपने आखे हमेशा के लिए बंद कर ली, इसका मतलब है, हमेशा के लिए आखे बंद करने का यहाँ पर मतलब है, मृत्यों को प्राप्त करना, पैरा चेंज, a few days later, भगवान दास went into his father's workshop and started searching the treasure, कुछ ही दिनों के बाद भगवान दास अपने पिता के वर्कशोप, वर्कशोप मतलब बहुत जगा जहाँ पर वो बैठ कर काम करते पर डॉल बनाते थे, गया और वहाँ खजाना ढूंदने लगा, ढूंदना शुरू कर दिया, but he could not find nothing of that sort, पर खजाने की तरह का उसे वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं मिला, there he found some ready-made dolls, colors, brushes and molds, वहाँ उसे कुछ बनी बनाई, गुडिया, colors, brushes और molds मतलब साचे, मिले, जिसमें ढालके वो गुडिया बनाते थे, there were some incomplete dolls too, तू का मतलब यहाँ पर धी, उसे कुछ अधरूरी dolls भी मिली, भगवान दास did not understand anything, भगवान दास कुछ नहीं समझा, he neither had money, nor did not know anything by which he could earn some money, ना तो उसके पास पैसे थे, और ना ही वह यह जानता था, यह पैसे कैसे कमाए, यहाँ पर neither and nor का use हुआ है, जिसका मतलब होता है, ना ही यह और ना ही वो, जैसे यहाँ लिखा है, ना ही उसके पास पैसे थे, और ना ही तो वह पैसे कमाना जानता था, then suddenly he remembered the ready-made dolls kept in his father's workshop, अचानक तभी अचानक उसे याद आया, कि यहाँ पर कुछ बनी-बनाई dolls भी तो रखी हुई है, he took these dolls to bazaar, तो उन dolls को उसने bazaar ले गया, these dolls were sold like hotcakes, और यह सभी गुणियां बहुत जल्दी-जल्दी बिक गई, तो यहाँ लिखा है एक पैस, sold like hotcakes, इसका मतलब यह होता है, कि जल्दी से बिक जाना, पेच टर्न, भगवान तास earned some money, भगवान तास ने कुछ रुपे कमा लिये, these aroused greed in him, और इसी में उसके अंदर aroused greed का मतलब है, लालच को जगा देना, या किसी लालसा को जगा देना, तो उसके अंदर यह लालच जाग गया, and he started searching for some more ready-made dolls when he returned home, और जैसे ही वो घर पहुचा, जब वो घर पहुचा, तो उसमें और भी ready-made dolls को ढूणने लग गया, मतलब bunny बनाए, but he found some incomplete dolls, पर उसे कुछ अधूरी dolls ही मिली, भगवान तास thought, if I complete these dolls and sell them, I will get more money, तो भगवान तास ने सोचा, कि यदि मैं incomplete dolls को complete करके बेचता हूँ, तो क्या होगा, मुझे और money मिल जाएगी, at first he started coloring the uncolored dolls, तो सबसे पहले तो उसने आसान काम से शुरू किया, कि जिन dolls पे color नहीं हुआ था, वो complete थी, बट color नहीं हुआ था, उनको color करना start किया, in the beginning he spoiled a few, but he learned to color them slowly and gradually, in the beginning mean, शुरू में, शुरू में क्या हुआ, कि उसने कुछ dolls को तो खराप पर दिया या बिगाड़ दिया, spoil यह ने, जैसे पहले अच्छी थी, उसको थीट से कदर नहीं किया और बिगाड़ दिया, but, मतलब पर, slowly and gradually का मतलब होता है, दीरे-दीरे, मतलब ऐसा, slowly and gradually का मतलब दीरे-दीरे, जैसे कि आप प्रयात्न करके सीखते जा रहे हैं, तो कोशिश करते करते, उसे उसे color दरना बन गया, भगवान दास sold them in बाजार, and started earning, भगवान दास ने उनको बाजार में बेचा, और कमाना शुरू कर दिया, some days later, all the dolls colored by him, and sold out, कुछ ही दिनों बाद, सारे dolls जो कि uncolored थी, उनको color किया, और बेच दिया, now he was left the dolls without limbs, limbs का मतलब है, अंग, अब उसके पास ऐसी dolls पची थी, जो इनके limbs, किसी के कोई limbs नहीं थे, मतलब किसी के hand नहीं थे, किसी के lag नहीं थे, किसका face complete नहीं था, इस तरह से, मतलब अभी पूरी mold नहीं हुई थी, he thought, if I complete these dolls and sell, I will get enough money, तो उसने क्या सोचा, उसने सोचा, कि यदि मैं इन dolls को complete कर दू, तो मैं क्या करूंगा, मुझे और money मिल जाएगी, enough money मिल जाएगी, enough का मतलब है, परयाप्त, मतलब परयाप्त पैसा मिल जाएगा, जितनी मुझे earning चाहिए है, तो देखें, यहाँ if का use हुआ है, तो if का मतलब होता है, यदि, और यहाँ क्या लिखा है, if I complete these dolls and sell, तो यहाँ पर यह जो sentence है, यह present tense में है, मतलब क्या बोलाओ से, यदि मैं in dolls को complete करता हूँ, और बेचता हूँ, तो I will get enough money, तो sentence का बागी का part किस tense में, future tense में है, तो हम if लगाते हैं, और दो sentence को इस तरह से combine कर सकते हैं, जिसमें से पहला sentence present tense में होगा, और दूसर sentence future tense में होगा, किस तरह का यह sentence है, यदि मैं यह करता हूँ, तो ऐसा होगा, इस तरह का यह sentence है, तो इसको हम exercises में देखेंगे, if I complete these dolls and sell, I will get enough money, यदि मैं in dolls को complete करता हूँ, तो मुझे क्या मिलेगी, enough money मिलेगी, he started working on the dolls, तो उसने इन dolls पर काम करना शुरू कर दिया, अब आपको दिखेगी, इस तरह की picture आपके book में, जिसमें की भगवान दास बैटके काम कर रहा है, dolls पर बनाते जा रहा है, लगलग limbs आपको दिख रहे हैं dolls के, initially he was unsuccessful, शुरू में तो उसे सफलता नहीं मिली मतलब, अच्छे से नहीं बनी dolls उससे, but he tried again and again, पर उसने बार बार कोशिश की, a few days later, he started making dolls like his father, और कुछी दिनों बाद क्या हुआ, वो अपने पादर के जैसे doll बनाने लगा, he sold them and earned enough money, उसने उन्हें बेचा और परियाप्त मनी कमा ली, now भगवान दास has had realized, the meaning of the invaluable treasure, his father spoke up, तो अब भगवान दास को पता चला, realize means पता चलना या अनुभा होगने के बाद पता चलना, तो भगवान दास को पता चला, कि ये invaluable treasure, मतलब अन्मोल खजाने का मतलब क्या है, जिसके बारे में उसके पिताजी बता रहे थे, ये आपका chapter complete हो गया है, और यहाँ पर इसकी reading आप करके देखिए, तो हम इसकी glossary start करते हैं, invaluable means very valuable और useful, इसका मतलब उता अमूल या अन्मोल, यहाँ जिसकी कोई value नहीं लगा सकते पर फिर भी वो अन्मोल है, तो वो invaluable है, treasure का मतलब होता है collection of valuable things, मतलब खजाना, lazy, unwilling to work, जिसकों काम नहीं करना है, healthy, artisan, a person who does skilled work, a craftsman, मतलब कुछ खास art craft का का काम करता है, कोई बहुत अच्छा काम करता है, होते हैं न, तो artisan कहलाते हैं, wealth का मतलब होता है, धनिया दॉलर, large amount of money and property, next, search, search का मतलब होता, attempt to find, खोजना, for forever, a very long time, the state of always existing, कुछ ऐसा जो बहुत समय तक, लंबे समय तक जो रहता ही है, उसे हम क्या कहते हैं, हमेशा रहने वाला, forever means, हमेशा, mold means, साचा, container used for casting statues, casting means, ढालना, suddenly, quickly and unexpectedly, unexpectedly का मीनिंग होता है, अच्छानक से उम्मीद नहीं की थी, और quickly means, जल्दी से, तो suddenly का मीनिंग हुआ, अच्छानक, remember means, to keep in mind, दिमाग में रखना, क्या करते हैं, याद रखना, spoil का मीनिंग होता है, changing something good into bad, किसी चीज़ को अच्छी चीज़ से, बुरी चीज़ में बदल जाना, मतलब, खराब कर देना, या बिगड जाना, spoiler ने, बिगड़ा, gradually means, slowly, मतलब, धीरे-धीरे, earn, earn का मीनिंग होता है, to get money for work, यदि आपको direct money मिले, तो warning नहीं है, लेकिन आपने कुछ work कि, और उसके बदले, जो money मिलती है, वो होती है, उसको क्या कहता है, कमाना, earn, realize means, to understand, समझना, मान लेना, expert, a person with special knowledge of something, यदि कोई person है, उसको बहुत ज्यान है, एक particular चीज़ के बारे में, तो वो उसका क्या बन जाता है, expert means, विशेशग्य, sell like hot cakes, means to sell quickly, or in great number, मतलब, जल्दी जल्दी, और आसानी से बिक्री हो जाना, बस market में ले गए, और जल्दी जल्दी बिक्री जाना, means, कोई भी चीज़ को sell like hot cakes, initially, at the beginning, शुरुवात में, शुरू से, ready made, prepared in advance, so that you can use it immediately, मतलब, कोई भी चीज़ पहले से, ऐसी तयारों की, आप उसको तुरंट यूज़ कर सकते हैं, ready made, जैसे hotel से खाना लेते हैं, तुरंट खा सकते हैं, बनाना नहीं पड़ता, और घर में सामान लाते हैं, तो बनाते हैं, तो ready made, मतलब वह पहले से तैयार, initially, ये दोवार ये word आया है, at the beginning, मतलब शुरू से या प्रारम से, तो ये आपके वीडियो का part 1 complete होता है, और जल्दी से हम इसका part 2 हम start करेंगे,